Channel EduBird. Today we are going to discuss the fourth lesson of 10th class from First Flight book. The name of this lesson is From the Diary of Anne Frank, written by Anne Frank. यह लेसन एनी फ्रैंक के द्वारा लिखा गया है और यह एनी फ्रैंक की डायरी से ही लिया गया है। तो आइए देखते हैं इस लेसन के अंदर आपके मेन करेक्टर कौन कौन से हैं। सबसे पहले एनालीज मैरी एनी फ्रैंक, जिसका एनी फ्रैंक का कंप्लीट नेम क्या है, एनालीज मैरी एनी फ्रैंक। एक लड़की है तेरह साल की इस लेसन के अंदर। सेकंड करेक्टर है ऑटो फ्रैंक, उनके फादर, आप देख सकते हो पीडीएफ में। थर्ड करेक्टर है एडिथ होलैंडर फ्रैंक, जो कि उनकी मदर है। और फोर्थ करेक्टर है मार्गोट फ्रैंक, जो कि उनकी एल्डर सिस्टर है। और फिफ्थ करेक्टर है आपके मिस्टर कीजिंग। मिस्टर कीजिंग कौन है, उनके मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के टीचर। तो लेसन को पढ़ने से पहले हम एनी फ्रैंक के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। एनालीज मैरी एनी फ्रैंक का बर्थडे ट्वेल्थ जून 1929 को हुआ था और उनकी डेथ फरवरी और मार्च इनमें से कोई भी एक मंथ में पक्का नहीं है, 1945 में हुई थी। वो क्या थी, एक जर्मन जूइश गर्ल थी जो कि लिखती थी छिपते हुए अपनी फैमिली के साथ और अपने फ्रेंड्स के साथ इन एम्स्टर्डम, मतलब जहां अब जहां वो एम्स्टर्डम में छिप रहे थे उस टाइम पर वह डायरी लिख रही थी। ड्यूरिंग द जर्मन ऑक्यूपेशन, जब जर्मनी के ऊपर कब्जा हुआ था, ऑक्यूपेशन हुआ था, of the Netherlands in World War Second. किसका, नीदरलैंड्स का, वर्ल्ड वार सेकंड में। Her family had moved to Amsterdam after the Nazis gain power in Germany but were trapped when the Nazi occupation extended into the Netherlands. क्या हुआ, जब वे जर्मनी वे जर्मनी के लोग थे, वे जर्मनी में रह रहे थे, तब क्या था, वर्ल्ड वार सेकंड में नाजीज और जूस के बीच में वॉर चल रहा था। तो नाजीज ने जूस के ऊपर कब्जा कर लिया था, उनको हरा दिया था और उन्होंने जर्मनी के ऊपर भी कब्जा कर लिया था। फिर वे उनको उनको बच के कहाँ पर भागना पड़ा था, एम्स्टर्डम। और फिर वे जहाँ अब एम्स्टर्डम में भाग गए तो फिर क्या हुआ, नाजीज ने नीदरलैंड के ऊपर भी कब्जा कर लिया और एम्स्टर्डम नीदरलैंड में ही पड़ता था, तो फिर वहाँ पर वो पकड़े गए और उनके खिलाफ as persecution against the Jewish population increased. और मतलब क्या था, परसिक्यूशन मतलब सजाएं, उनको सजा दी जा रही थी, उनको पीड़ित किया जा रहा था नाजीज पीपल के द्वारा, जूस पीपल को। और फिर क्या हुआ, जो फैमिली थी वो 1942 में, जुलाई 1942 में रूम में छिपी हुई थी उसके फादर की ऑफिस की बिल्डिंग में। उसके फादर का नाम क्या था, ऑटो फ्रैंक। ऑटो फ्रैंक के ऑफिस की बिल्डिंग के रूम में वो छिपे हुए थे।
लगभग दो साल बाद छिपने के बाद the group was betrayed. Betrayed का मीनिंग क्या होता है? किसी के द्वारा धोखा देना, किसी के धोखा, किसी के द्वारा धोखा देना, किसी के द्वारा उसके दूसरे के एनिमी को उसका सीक्रेट बताना। तो किसी ने उनके ग्रुप का सीक्रेट बता दिया कि यहाँ पर छिपे हुए हैं। फिर उनको क्या किया गया, कंसंट्रेशन कैंप के अंदर भेज दिया गया, जहाँ पर एनी की मौत होगी टाइफाइड की वजह से, जो कि कहाँ पर, कहाँ पर था, कौन सा प्लेस था वो, बर्जन बल्सन। और कुछ दिनों के अंदर ही, कुछ दिन पहले ही उसकी सिस्टर मार्गोट फ्रैंक की भी डेथ हो गई थी। ये आप एक मार्बल देख सकते हो जो कि एनी फ्रैंक और मार्गोट फ्रैंक की डेथ के ऊपर लगा हुआ, उनकी वहाँ पर चिता के ऊपर लगा हुआ था। मार्गोट फ्रैंक की डेथ कब हुई? 1945 में, और 1945 में ही एनी फ्रैंक की डेथ होगी कुछ दिन बाद ही। जो उनके फादर थे ओटो फ्रैंक, सिर्फ वो ही बचे थे उनके ग्रुप में से। वो क्या किया उन्होंने, एम्स्टर्डम वापस आए जब वार ख़त्म हुआ, मतलब जब वार चल रहा था उनको कंसंट्रेशन कैंप में भेज दिया गया था जो कि बर्जन बल्सन में था। फिर क्या किया, वार ख़त्म हुआ तो वो एम्स्टर्डम वापस आए उस डायरी को ढूंढने के लिए, और ऐसा सोचते हुए ऐसा उनको लगा कि यह एक यूनिक रिकॉर्ड है, मतलब एक अलग रिकॉर्ड है, बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। और उसने इसके खिलाफ एक्शन लिया, इसके ऊपर एक्शन लिया और इसको पब्लिश करवा दिया, मतलब जनता के सामने पेश कर दिया इसको पब्लिकली। किस नाम से? The diary of a young girl. और इन्होंने इंग्लिश नेम भी रखा इसका, the diary of a young girl. आप पिक्चर में देख सकते हो। और ये बिट्रेड का मीनिंग भी आप देख सकते हो, to give information about someone to an enemy, मतलब किसी की इंफॉर्मेशन देना किसी दुश्मन को। The diary was given to Anne Frank for her thirteen birthday and chronicles the event of her life from 12 June 1942 until its final entry of 1 August 1944. जो यह डायरी थी एनी फ्रैंक को उसके थर्टीन बर्थडे के ऊपर मिली थी। और क्रॉनिकल्स क्या होता है, हिस्टोरिकल इवेंट्स, मतलब उसकी लाइफ के जो हिस्टोरिकल इवेंट्स थे वो 12 जून 1942 से लेके 1 अगस्त 1944 तक लिखे गए थे। फाइनल एंट्री, उसकी लास्ट एंट्री कब हुई थी? 1 अगस्त 1944 को। और फिर क्या हुआ, इस डायरी, जो डायरी डच लैंग्वेज में लिखा गया था और इसको बहुत सारी लैंग्वेजेस के अंदर ट्रांसलेट किया गया, मतलब इंग्लिश और दूसरी लैंग्वेजेस के अंदर इसको ट्रांसलेट किया गया। और फिर यह उस टाइम सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली दुनिया की फेमस किताब हो गई, मतलब सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब बन चुकी थी। There have also been several films, televisions and theatrical productions and even an opera based on the diary. या पिक्चर्स देख सकते हो, ये क्या है, ऊपर वाला ओपेरा डांस है और ये नीचे वाले क्या है, थिएट्रिकल प्रोडक्शन। और इस डायरी की स्टोरी के ऊपर बेस उस यूरोप में वहाँ पर क्या हुआ, बहुत सारे थिएट्रिकल प्रोडक्शन, ड्रामा, फिल्में वगैरह, मूवी वगैरह बनी और ओपेरा डांस भी बनाए गए।
और इस वर्क को सभी ने क्या कहा, बहुत ही मैच्योर एंड इंसाइटफुल माइंड क्या होता है, जो कि एक आत्मनिरीक्षण, अपने मतलब प्रशिक्षण, खुद का प्रशिक्षण इतने अच्छे ढंग से करने वाले दिमाग को उसने, लोगों ने इसके वर्क को बताया। मतलब जो एनी फ्रैंक ने डायरी लिखी थी उसको लोगों ने क्या बताया, मैच्योर और इंसाइटफुल माइंड की डायरी बताया। The diary provide an intimate examination of daily life under Nazi occupation. Anne Frank has become one of the most renowned and discussed of the Holocaust victims. मतलब क्या हुआ कि यह डायरी जो इंटीमेट मतलब इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाती है कि कैसे नाजीज के ऑक्यूपेशन के अंदर उन्होंने अपनी डेली लाइफ जी थी, मतलब वो कैसे जी रहे थे जब नाजीज का जर्मनी के ऊपर कब्जा हो गया था और नीदरलैंड के ऊपर कब्जा हो गया था, वो कैसे जी रहे थे। और ये सबसे एनी फ्रैंक की जो ये है डायरी थी, यह कहानी थी, ये सबसे ज़्यादा फेमस हुई होलोकॉस्ट विक्टम्स, मतलब जितने भी उस प्रलय के पीड़ित थे। होलोकॉस्ट क्या होता है, डिजास्टर और पीड़ित, लार्ज अमाउंट ऑफ डिस्ट्रक्शन, कहीं पर बहुत ज़्यादा मात्रा में डिस्ट्रक्शन हो जाए, तबाही हो जाए, उसे हम क्या बोलते हैं, होलोकॉस्ट। जो पीड़ित थे वहाँ पर उनमें से सबसे ज़्यादा फेमस यही बात हुई थी एनी फ्रैंक की उस टाइम पर वर्ल्ड वार सेकंड के अंदर। मतलब और भी बहुत ज़्यादा पीड़ित लोग थे, लेकिन यह बात सबसे ज़्यादा फेमस हुई थी। अब आपका लेसन स्टार्ट होता है। Writing in a diary is a really strange experience for someone like me, not only because I have never written anything before, but also because it seemed to me that later on neither I nor anyone else will be interested in the musings of a 13-year-old school girl. इसका मीनिंग क्या हुआ कि डायरी में लिखना मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज एक्सपीरियंस था, बहुत ज़्यादा अद्भुत अनुभव था। क्यों? क्योंकि इसलिए नहीं कि बिल्कुल मैंने इसको कभी लिखा नहीं है, बल्कि इसलिए कि कोई भी एक तेरह साल की स्कूल जाने वाली लड़की की डायरी के ऊपर इंटरेस्ट नहीं दिखाएगा और अपना रिफ्लेक्शन और अपने विचार नहीं दिखाएगा, मतलब उसके थॉट्स और विचार को कौन पढ़ेगा, उसको ऐसा लगता था। म्यूजिक का, म्यूजिंग्स का मीनिंग क्या होता है, पीरियड ऑफ रिफ्लेक्शन और थॉट, मतलब किसी के थॉट या उसका जो टाइम चल रहा है उसके विचार वगैरह। Oh well, it does not matter, I feel like writing and I have an even greater need to get all kinds of thing off my chest. ओ अच्छा, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे लिखना अच्छा लगता है और इससे भी ज़्यादा मेरे दिमाग के ऊपर बहुत सारा बोझ बन चुका है और उस बोझ को मैं हल्का करना चाहती हूँ। Kinds of things off my chest, मतलब उसके सीने के ऊपर, उसके दिमाग के ऊपर क्या बन गया था, बहुत सी चीज़ों का बोझ बन गया था जो किसी के साथ शेयर नहीं कर सकती थी, और इस चीज़ को उसने अपनी डायरी के अंदर शेयर किया।
Paper has more patience than people. I thought of this saying one on one of those days when I was feeling a little depressed and was sitting at home with my chin in my hands, bored and listless. देखिए क्या मीनिंग हुआ कि पेपर के अंदर ज़्यादा पेशेंस होता है लोगों के, लोगों से ज़्यादा। मैं ऐसा सोचती थी और ऐसा कहती थी उन दिनों में जब मैं थोड़ी सी डिप्रेस्ड थी और घर बैठी थी और अपनी चिन के ऊपर हाथ लगाए जब मैं घर बैठी थी, बोर्ड और लिस्टलेस। लिस्टलेस का मीनिंग क्या होता है? विद नो एनर्जी और इंटरेस्ट। मतलब उस टाइम की बात कर रही है जब यह घर में बैठी थी, उस टाइम उसका सोचना था कि पेपर के अंदर ज़्यादा पेशेंस होता है लोगों के, लोगों से ज़्यादा। तो उसने क्या सोचा, whether to wondering whether to stay in or go out, I finally stayed where I was brooding. Yes, paper does have more patience. तो मीनिंग क्या हुआ, मैं उस टाइम पर सोच रही थी कि यहीं पर अंदर रहा जाए या बाहर जाया जाए, और फिर फाइनली मैं वहीं पर रुकी where I was brooding. Brooding मतलब जहाँ पर मैं एक डीप थॉट के अंदर खोई हुई थी, एक बुरी से थॉट के अंदर मैं खोई हुई थी, मेरे दिमाग में बुरे बुरे थॉट चल रहे थे। और फिर मैंने क्या सोचा, हाँ पेपर के अंदर ज़्यादा पेशेंस होता है लोगों से ज़्यादा। Since I am not planning to let anyone else read this stiff backed notebook grandly referred to as a diary, unless I should ever find a real friend, it probably won't make a bit of difference. देखिए, जब तक मैं प्लानिंग कर रही थी कि कोई भी मेरी इस स्टिफ बैक मतलब सख्त, जिसका कवर सख्त था, नोटबुक को ग्रैंडली मतलब ऐसे ही नहीं पढ़े एज ए डायरी। मैं नहीं चाहती थी कि कोई भी मेरी डायरी को एज ए डायरी पढ़े जब तक मेरे को एक रियल फ्रेंड नहीं मिल जाता, लेकिन इस बात से ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता था। Now I am back to the point that prompted me to keep a diary in the first place. I do not have a friend. और मैं वापस उसी पॉइंट के ऊपर आती हूँ जिसने मुझे डायरी रखने के लिए उत्साहित किया, उत्तेजित किया, मेरे को फोर्स किया। प्रॉम्प्टेड का मीन्स क्या होता है, किसी चीज़ के लिए फोर्स करना, उत-, उत्साहित करना, मतलब उसका कारण बनना। Let me put it more clearly, since no one will believe that a 13-year-old girl is completely alone in the world, and I am not. I have loving parents, a 16-year-old sister, and there are about 30 people I can call friends. सबसे पहले तो मैं एक बात साफ कर देना चाहती हूँ कि कोई भी यह नहीं सोचेगा कि एक 13 साल की लड़की पूरी तरह से अकेली है, और असल में मैं थी भी नहीं, क्योंकि मेरे लविंग पेरेंट्स थे, 16 ईयर ओल्ड सिस्टर थी और लगभग 30 पीपल थे जिन्हें मैं फ्रेंड्स कह सकती थी।
I have a family, loving aunts and a good home. No, on the surface I seem to have everything except my one true friend. क्या कह रही है कि मेरी फैमिली थी, लविंग आंट्स थी, प्यारी प्यारी आंट्स थी मेरी, और मेरा अच्छा घर था। ऊपर से तो मेरे मेरे पास सब कुछ दिखाई दे रहा था, लेकिन कमी किस चीज़ की थी? एक ट्रू फ्रेंड की, एक सच्चे दोस्त की। All I think about when I am with friends is having a good time and I can not bring myself to talk about anything but ordinary everyday things. Meaning क्या हुआ? ऑल आई थिंक अबाउट, मैं ऐसा सोचती थी जब मैं अपने फ्रेंड्स के साथ होती हूँ अच्छे समय में, मतलब टाइम स्पेंड कर रही होती हूँ, तो मैं अपनी बातें उनसे नहीं शेयर करती, लेकिन ऑर्डिनरी थिंग्स मतलब आम बोलचाल की बातें तो मैं करती हूँ, लेकिन जो मेरे सीक्रेट्स हैं, मेरे मन की बातें हैं, मेरे दिल की बातें हैं, मैं किसी से शेयर नहीं करती। We don't seem to be able to get any closer and that's the problem maybe. क्या लग रहा है कि वी डोंट सीम, हम और हम आसपास आते हुए दिखाई भी नहीं दे रहे, मतलब हम और जो उसके फ्रेंड हैं वो उनसे क्लोजर भी नहीं होते हुए दिखाई दे रही, और यही प्रॉब्लम है शायद। Maybe it's my fault that we do not confide in each other. हो सकता है यह मेरा फॉल्ट हो कि हम एक दूसरे के से कन्फाइड नहीं करते। कन्फाइड का मीनिंग क्या होता है? To tell personal things privately to a person that one trust. In any case, that's just how things are, and unfortunately, they are not liable to change. This is why I have started the diary. मतलब इस तरह से चीज़ें बस ऐसी ही थी, मैं किसी के साथ बातें नहीं करती थी और अनफॉर्चुनेटली यह सब कुछ बदलने वाला भी नहीं था, इसीलिए मैंने क्या किया, डायरी लिखना शुरू किया। To enhance the image of this long awaited friend in my imagination, I do not want to jot down the facts in this diary the way most people would do, but I want the diary to be my friend and I am going to call this friend Kitty. मतलब इसकी इमेज एनहेंस बड़ी करने के लिए, इसकी छवि एक लॉन्ग अवेटेड फ्रेंड की तरह बड़ी करने के लिए इन माई इमेजिनेशन, उसकी कल्पनाओं में वह नहीं लिखना चाहती थी आम फैक्ट्स, मतलब आम चीज़ें जैसे मोस्ट पीपल लिखते हैं कि मैं ये करता हूँ वो करता हूँ, इस तरह की चीज़ें वो नहीं लिखना चाहती थी, बल्कि वह क्या चाहती थी, उस डायरी को अपना फ्रेंड बनाना चाहती थी और इसीलिए वह उसको किटी कहने जा रही थी। Since no one would understand a word of my story to Kitty if I were to plunge right in, I would better I would better provide a brief sketch of my life, much as I lie, I dislike doing so.
इसका मीनिंग क्या हुआ कि जब तक मैं अपने जीवन का ब्रीफ स्केच नहीं दूंगी, तो अगर मैं यहीं से लिखना शुरू कर दूंगी इसी टाइम से पूरा एनर्जेटिकली, मतलब अभी से मैं डीपली यहीं इसी क्षण से लिखना शुरू कर दूंगी अपनी दैनिक जीवन को, तो कोई भी एक वर्ड नहीं समझ पाएगा। और फिर इससे अच्छा है कि मेरे को अपना एक ब्रीफ स्केच, मतलब थोड़ा सा अपने बारे में, इस डायरी अपनी लाइफ के बारे में इसमें लिखना चाहिए कि मेरा जन्म कब हुआ, कहाँ पर, ये वो। तो और इसे मैं बिल्कुल भी नहीं पसंद करती ऐसा करने को। My father, the most adorable father I have ever seen, did not marry my mother until he was 36 and she was 25. My sister Margot was born in Frankfurt in Germany in 1926. तो क्या कह रही है कि मेरे फादर दुनिया के सबसे ज़्यादा अडोरेबल फादर हैं, मतलब सबसे ज़्यादा स्वीटेस्ट फादर हैं जो जितने भी मैंने आज तक देखे हैं। उन्होंने मेरी माँ से तब तक शादी नहीं की जब तक वे 36 के नहीं हो गए थे और उनकी मदर 25 की नहीं हो गई थी। और मेरी सिस्टर मार्गोट, उसका वह उसका वह कब बॉर्न हुई थी? फ्रैंकफर्ट में, जर्मनी में 1926 में, मतलब उनका जन्म जर्मनी में फ्रैंकफर्ट में हुआ था 96 में। I was born on 12 June 1929. I lived in Frankfurt until I was 4. My father emigrated to Holland in 1933. My mother Holland Frank went him, him to Holland in September, while Margot and I were sent to Aken to stay with our grandmother. Meaning क्या हुआ कि देखो मेरा जन्म, मतलब अब एनी फ्रैंक कह रही है कि मेरा जन्म 12 जून 1929 को हुआ था और मैं फ्रैंकफर्ट में तब तक रही जब तक मैं 4 साल की थी, मतलब 4 साल तक रही, वो 4 साल की थी तब तक रही। और फिर क्या किया उसके फादर एमिग्रेट, एमिग्रेट क्या होता है कि अपने देश को छोड़कर दूसरे देश में चले जाना। और उसके फादर क्या किया उन्होंने होलैंड में एमिग्रेट हो गए 1933 में, मतलब जब वो 4 साल की थी। और मेरी mother Hollander Frank, Edith Hollander Frank, Edith mistype हुआ है आप देख लेना, Edith Hollander Frank went with him to Holland in September, उनके साथ होलैंड में चली गई थी सितंबर में, जबकि मार्गोट और मैं भेज दिए गए थे Aken to stay with our grandmother, अपनी ग्रैंड मदर के साथ, ग्रैंड मदर के साथ रहने के लिए। Margot went to Holland in December and I followed in February when I was plunked down on the table as a birthday present for Margot. फिर क्या हुआ कि मार्गोट को 2 दिसंबर में भेज दिया गया था और फिर उसके पीछे पीछे मेरे को फेब में, फरवरी में भेज दिया गया था। जब, जब मेरे को प्लंक डाउन का मतलब put down in a casual way, किसी चीज़ को ऐसे कैजुअली रख देना कहीं पर, और उसको क्या किया गया, टेबल के ऊपर एनी फ्रैंक को रख दिया गया as a birthday present for Margot, क्योंकि मार्गोट का बर्थडे था और उसको एनी फ्रैंक को एज ए बर्थडे प्रेजेंट उसके टेबल के ऊपर रख दिया गया था। I started right away at the Montessori Nursery School. I stayed there until I was 6, at which time I started in the first form. In the sixth form, my teacher was Mrs. Cuperus, the headmistress. समझिए कि मैंने मोंटेसरी स्कूल उसी समय जाना शुरू कर दिया जब मैं 6 साल की थी और उस टाइम पर मैं फर्स्ट फॉर्म में थी। फर्स्ट फॉर्म मीन्स वह फर्स्ट क्लास में थी। और जब वह सिक्स्थ क्लास में हुई तो उनकी टीचर कौन थी, मिसिस क्यूपरस, जो कि उस स्कूल की हेड मिस्ट्रेस थी। At the end of the year we were both in tears as we said a heartbreaking farewell. तो क्या हुआ, जब ईयर का एंड हुआ, मतलब वो सिक्स्थ क्लास उसकी ख़त्म हुई, वह साल ख़त्म हुआ, तो हम दोनों की आंखों में आंसू थे। जैसे ही हमने एक दिल तोड़ने वाला फेयरवेल कहा, मतलब अलविदा कहा, तो हम दोनों बहुत दुखी थे। In the summer of 1941 grandma fell ill, ill mistype हो गया है, and had to have an operation, so my birthday passed with little celebration. क्या हुआ कि जब समर आ गई थी 1941 में, मेरी दादी बीमार पड़ गई और उनका ऑपरेशन हुआ था हॉस्पिटल में, इसीलिए मेरा बर्थडे थोड़ा सा कम सेलिब्रेट किया गया उस टाइम पर, क्योंकि उसकी दादी बीमार थी। या पिक्चर में देख सकते हो कि छोटी सी लड़की दुखी है, उदास है। फिर आती है उसकी पिक्चर ग्रैंडमा की। ये देखिए कि एनी फ्रैंक की रियल ग्रैंडमा कौन थी, यही थी। ये आपकी रियल पिक्चर है मेनली, जो कि ब्लैक एंड वाइट में है। Grandma died in January 1942. No one knows how often I think of her and still love her. This birthday celebration in 1942 was intended to make up for the other, and grandma's candle was lit along with the rest. इसका मीनिंग क्या हुआ कि उनकी ग्रैंडमा 1942 जनवरी में उनकी डेथ हो गई और कोई नहीं जानता था कि मैं अब भी उन्हें कितना प्यार करती हूँ।
और इस बर्थडे सेलिब्रेशन 1942 में बल्कि मैंने अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए सेलिब्रेट किया था। और अपनी कैंडल्स के साथ, मतलब उसके बर्थडे के केक के ऊपर जब उनकी कैंडल्स जल रही थी, साथ साथ में ग्रैंडमा की भी मोमबत्ती जल रही थी, ग्रैंडमा के लिए भी उसने कैंडल जलाई। The four of us are still doing well and that brings me to the present date of 20 June 1942 and the solemn dedication of my diary. मतलब कि हम चारों बहुत अच्छा कर रहे थे, फिर मेरे प्रेजेंट की डेट आती है कि मेरे को प्रेजेंट मिलता है इस डेट को ट्वेंटी जून 1942 को मेरे को एक प्रेजेंट मिलता है। And the solemn dedication of my diary. और वे सोलेमन का मीनिंग क्या होता है, वेरी सीरियस डेडिकेशन, मतलब वह डेडिकेटेड थी उस डायरी के प्रति, मतलब पूरे तन मन धन से उस डायरी के प्रति वह सीरियस थी। Dearest Kitty, our entire class quaking in its boots. The reason of course is the forthcoming meeting in which the teachers decide who will move up to the next form and who will be kept back. Half the class is making bets. G N and I lie G and C N मतलब I la I laugh ourselves silly at the two boys behind us, C N and Jacks, who gave who have staked their entire holiday saving on their bet. अब मीनिंग समझिए कि वह अपनी डायरी में लिखती है कि डियरेस्ट किटी, वह डायरी को अपना फ्रेंड कहती है कि हमारी पूरी क्लास क्वेकिंग इन बूट्स का मतलब क्या हो रहा था, शेकिंग विद फियर, मतलब डर से कपकपा रही थी। इसका कारण यह था कि आगे आने वाली मीटिंग, जो मीटिंग हो रही थी टीचर्स की, टीचर्स क्या डिसाइड करने वाले थे कि कौन नेक्स्ट क्लास में जाएगा और कौन यहीं पर रह जाएगा, पीछे वाली क्लास में ही रह जाएगा। आधी क्लास क्या लगा रही थी, बेट्स लगा रही थी, शर्त लगा रही थी, और उसकी फ्रेंड जीएन और मैं laugh our self our selves silly at the two boys behind us, और एक दूसरे के साथ हंस रहे थे। किस बात के लिए? उन दो सिली मूर्ख लड़कों के लिए, सी एन एंड जैक्स, जिनका नाम सी एन एंड जैक्स है, वो क्या कर रहे थे, उन्होंने अपनी पूरी सेविंग्स हॉलीडे के अंदर जितने भी पैसे बचाए थे वो पूरे शर्त के ऊपर दाव पे उन्होंने लगा दिए थे। हम उनकी मूर्खता के ऊपर हंस रहे थे कि कैसे इन्होंने पूरे हॉलीडे के अंदर पैसे बचाए और फिर दाव पे लगा दिए। From morning to night it's you are going to pass, no I am not, yes you are, no I am not, even G S pleading glances and my angry outbursts burst can not calm them down. तो क्या हुआ कि दिन से लेके रात तक, मतलब सुबह से लेके शाम तक जब स्कूल का टाइम था, हर कोई यह बात कर रहा था कि मैं नहीं तुम, तुम नहीं मैं, मतलब एक दूसरे के साथ ऐसी बातें कर रहे थे कि तुम पास नहीं हो, तुम पास हो जाओगे, मैं नहीं होऊँगा, मैं पास नहीं होंगी, तुम हो जाओगे, मतलब एक दूसरे से ऐसे बात कर रहे थे। और बल्कि जो जी एस थी, उस जी एन थी उसकी फ्रेंड, उसकी प्लीडिंग ग्लेंसेज, मतलब प्लीडिंग क्या होता है, एक विनम्र ग्लेंसेस की चुप हो जाओ प्लीज़, ऐसे ही देखते हुए, और मेरे गुस्से भरे आउटबर्स्ट से भी वो दोनों शांत नहीं हुए। मतलब उनके पीछे बैठे थे वो स्टूडेंट्स दोनों, वो लड़के शोर मचा रहे थे, तो एनी फ्रैंक उनकी तरफ गुस्से से देखी, फिर भी वो चुप नहीं हुए। If you ask me, there are so many dummies that about a quarter of the class should be kept back, but the teachers are the most unpredictable unpredictable creatures on earth. Meaning क्या हुआ, अगर तुम मुझसे पूछते हो कि <clears throat> अगर मुझसे पूछे तो अब हमारी क्लास में बहुत सारे डमी स्टूडेंट्स हैं, मतलब पुतले हैं एक तरफ से, मतलब कम से कम आधे एक वन बाय फोर्थ हमारी क्लास में से वन बाय फोर्थ तो पक्का ही पीछे वाली क्लास में रहना चाहिए, लेकिन कुछ नहीं कहा जा सकता। अनप्रेडिक्टेबल का मीनिंग क्या होता है, जिसका अंदाज़ा ना लगाया जा सके। उसका कहना है कि टीचर्स जो होते हैं वो पृथ्वी के ऊपर अनप्रेडिक्ट अनप्रेडिक्टेबल क्रिएचर्स हैं, मतलब ऐसे जीव हैं जिनके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। उनको टीचर्स के बारे में ऐसा सोचती है। I am not so worried about my girlfriends and myself, we will make it. The only subject I am not sure about is maths. Anyway, all we can do is wait. Until then, we keep telling each other not to lose heart, and I get along pretty well with all my teachers. मतलब क्या हुआ, मैं इतना ज़्यादा डरी नहीं हुई थी अपनी गर्लफ्रेंड्स के, जब मतलब उसकी सहेलियाँ थी, उसकी दोस्त थी, लड़कियाँ जो उसकी दोस्त थी, और ख़ुद के बारे में। और उसने क्या सोचा था कि मैं सभी सब्जेक्ट्स में तो अच्छे से कर लूँगी, लेकिन एक सब्जेक्ट के बारे में वह श्योर नहीं थी, और उसका नाम क्या है, मैथ। एनीवे हम लोग कुछ कर नहीं सकते, हम सिर्फ वेट ही कर सकते हैं तब तक। और हम लोग क्या कह रहे थे एक दूसरे से कि नॉट टू लूज हार्ट, मतलब चिंता मत करो, डरो मत, चिंता मत करो। I get all along pretty well with all my teachers, और मेरी सभी टीचर्स से बहुत अच्छे से मनती थी। There are nine of old fogey who teach math, मतलब वो सभी क्या थे, नो टीचर्स थे, उनमें से क्या था, ओल्ड फैशन पर्सन था जो हमें मैथ पढ़ाता है। Was annoyed with me for ages because I talked so much, और वो मुझसे बहुत ज़्यादा चिढ़ते हैं काफ़ी लंबे समय से क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बातें करती हूँ। After several warnings he assigned me extra homework and essay on the subject a chatterbox. A chatterbox, what can you write about that? I would worry about that later. I decided. I jotted down the title in my notebook. I tucked in it my bag and tried to keep quiet. मतलब क्या हुआ, बहुत सारी वार्निंग्स देने के बाद उन्होंने मुझे क्या किया, एक्स्ट्रा होमवर्क दे दिया। और एक्स्ट्रा होमवर्क क्या दिया था, एक एसे लिखना, किसके ऊपर, एक चैटर बॉक्स के ऊपर, मतलब बहुत ज़्यादा बोलने वाले के ऊपर उसने लिख ऐसे लिखने के लिए दिया, a chatter box. What can, और क्या तुम क्या लिख सकते हो इसके बारे में। मैं इसके ऊपर चिंता कर रही थी। अब उसका मानना था कि मैं इसके ऊपर बाद में देखूंगी, इसकी सोच बाद में करूंगी। मैंने डिसाइड किया और मैंने जोटेड डाउन, मतलब एक टाइटल लिखा अपनी नोटबुक के अंदर और उसको बैग के अंदर डाला और चुपचाप बैठने की कोशिश की। That even evening after I had finished the rest of my homework, the note about the essay caught my eye. I began thinking about the subject while chewing the tip of my fountain pen. मतलब उस शाम को जब मैं अपना होमवर्क ख़त्म ख़त्म किया कर चुकी थी, तो फिर क्या हुआ, उसने उस नोट के बारे में देखा जो ऐसे उस वह नोट लिखा था उसने नोटबुक के अंदर कि चैटर बॉक्स के ऊपर ऐसे लिखना है, उसके ऊपर मेरी आंखें रुक गई और मैंने सोचना शुरू किया उस सब्जेक्ट के ऊपर, उस ऐसे के ऊपर। वाइल च्यूइंग द, जब वह पेन की टिप को च्यूइंग कर रही थी, उसके फाउंटेन पेन की टिप को च्यूइंग मतलब पीछे से उसको चबा रही थी, उसके सिरे को चबा रही थी। Anyone anyone could ramble on and leave big spaces between the words, but the trick was to come up with convincing arguments in such a manner that people believe it. इसका मीनिंग यही हुआ, to prove that necessity of talking. मतलब समझिए कि एनीवन कुड रैम्बल ऑन मतलब क्या हुआ, कोई भी इसके ऊपर रैम्बल ऑन का मतलब टॉक और राइट फॉर एमलेसली फॉर लॉन्ग, मतलब कोई भी इसके ऊपर ज़्यादा बातें कर सकता है बिना किसी एम के, बिना किसी उद्देश्य से, बड़े बड़े स्पेसेस इसके अंदर छोड़ के। लेकिन यह ट्रिक काम नहीं करने वाली थी। The trick was to come up with, यह ट्रिक सिर्फ उसी के लिए काम करने वाली थी कि मतलब दूसरे को कन्विंस कर दो इन आर्गूमेंट्स से, हाँ मैंने ऐसे लिखा है। और इसी इसका मतलब क्या हुआ है कन्विंसिंग आर्गूमेंट्स का, a statement made in a such a manner that people believe it. एक ऐसी स्टेटमेंट इस हिसाब से लिखी गई या स्टेटमेंट या कही गई स्टेटमेंट जिसके ऊपर लोग विश्वास कर ले। मतलब वो नहीं चाहती थी कि ऐसे ही डायरी के अंदर बेवजह से लिखती जाए, और मैं क्या चाहती थी कि नेसेसिटी ऑफ टॉकिंग, और वह इसलिए लिख रही थी कि वह बातें करने की ज़रूरत को समझती थी, उसको प्रूव करना चाहती थी कि बातें करना कितना ज़रूरी है। I thought and thought and suddenly I had an idea. I wrote the 3 pages Mister Keesing had assigned me and was satisfied. I argue, I argued that talking is a student's trait and that I would do my best to keep it under control. Meaning समझिए, जब वह डायरी लिख रही थी तो उसने 3 पेज लिख दिए जो मिस्टर कीजिंग ने उसको असाइन किए थे, उसको जो होमवर्क दिया था, और वो सेटिस्फाइड भी हुए। और उसके अंदर उन्होंने क्या आर्ग्यूड, क्या आर्ग्यूमेंट लिखे, क्या तर्क वितर्क लिखे कि टॉकिंग, बातें करना एक स्टूडेंट का ट्रेट होता है। ट्रेट मीन्स गुण होता है जो उसे अपने पेरेंट्स से मिलते हैं या उसे अपनी वेरिएशन से मिलते हैं। And that I would do my best to keep it under control, और मैं मेरा अच्छा करूँगी इसको कंट्रोल करने के लिए, मतलब इस गुण को, इस ट्रेट को कम करने के लिए मैं अपना बेस्ट करूँगी। But that I would never be able to cure myself of the habit since my mother talked as much as I did, if not more, and that's there's not much you can do about inherited traits. मतलब समझिए अब, लेकिन मैं इसे पूरी तरह से ठीक करने में एबल नहीं थी, मतलब एबल नहीं हो सकती, <clears throat> उसको पूरी तरह से वह ठीक नहीं कर सकती, क्योंकि यह हैबिट उसकी माँ भी बहुत ज़्यादा बोलती है, मतलब थोड़ा उससे ज़्यादा तो नहीं लेकिन बहुत ज़्यादा बोलती है, और आप ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते इनहेरिटेड ट्रेट्स के बारे में। मतलब जो इनहेरिटेड ट्रेट्स होते हैं, जो क्वालिटीज़ किसी भी बच्चे को पेरेंट्स से मिलती हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं, इनहेरिटेड ट्रेट्स। ये आपकी साइंस की टर्म है, आप साइंस के लेसन के अंदर पढ़ोगे, इवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन बींग्स के अंदर पढ़ोगे। Mister Keesing had a good laugh at my arguments, but when I proceeded to talk my way through the next lesson, he assigned me a second essay. This time it was supposed to be on an incorrigible <clears throat> अब चैटर बॉक्स। और क्या हुआ कि मिस्टर कीजिंग मेरे आर्गुमेंट्स के ऊपर हंसे थे, बहुत ज़्यादा हंसे थे, लेकिन जब मैंने बातें करना शुरू किया, जब नेक्स्ट लेसन पढ़ा रहे थे वो, तो उन्होंने फिर से मुझे दूसरा ऐसे दे दिया, और इस टाइम उन्होंने ऐसा सोचते हुए ऐसे दिया एन इनकोरिजिबल चैटर बॉक्स। और उन्होंने क्या ऐसे दे दिया, कोरिजिबल, इनकोरिजिबल क्या होता है, जिसे ठीक ना किया जा सके, something that can not be corrected. और उन्होंने ऐसे क्या दिया, एक इनकोरिजिबल चैटर बॉक्स के ऊपर ऐसे लिखना दिया। I handed it in and Mister Keesing had nothing to complain about for two whole lessons. मतलब और मैंने इसे अपने हाथ में पकड़ लिया, उस मतलब ऐसे जो उसने दिया था मैंने यह होमवर्क ले लिया। और मिस्टर कीजिंग के पास उन दो लेसन्स जो उनको पढ़ाए थे उसके बारे में कोई भी कंप्लेन नहीं थी। कंप्लेन करने के लिए उनके पास कुछ नहीं था क्योंकि वो अपना होमवर्क अच्छे से करती थी। लेकिन जब थर्ड लेसन आया, अब बहुत ज़्यादा हो चुका था। Anne Frank as punishment for talking in class write an essay entitled quack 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 said Mistress Chatterbox. तो फिर क्या हुआ, जब वो थर्ड लेसन को पढ़ रहे थे तो अब बहुत हो चुका था, अब फिर से वह बातें कर रही थी। फिर क्या किया उसने, दोबारा से उसे एसे दे दिया, किसके ऊपर, quack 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 said mistress mistress Chatterbox की मिस्ट्रेस मिस्ट्रेस चैटरबॉक्स ने कहा क्वैक क्वैक क्वैक, इसके ऊपर लेसन लिखो। मतलब उसको चिढ़ा रहा था कि तुम क्लास में इतना ज़्यादा बोलती हो। The class roared, class class चिल्लाई। I had to laugh too, मेरे को भी हंसना पड़ा था। Though I would nearly exhausted my ingenuity. Ingenuity क्या होता है, ओरिजिनलिटी एंड इन्वेंटिवनेस, मतलब असली और इन्वेंटिवनेस मतलब नई नई चीज़ें, इन्वेंटेड मतलब आविष्कारिक चीज़ें लिखने के लिए। मतलब मैं अब थक चुकी थी, मैं मेरी बातें ख़त्म हो चुकी थी कि मैं दो लेसन दो बार इन एसे के ऊपर बहुत ज़्यादा लिख सकती थी। अब उसके पास कोई नई चीज़ नहीं थी लिखने के लिए चैटर बॉक्सेस के ऊपर। It was time to come up with something else, something original. My friend Seni, who who is good at poetry, offered to help me write the essay from beginning to end in verse, and I jumped for joy. क्या हुआ, अब समय आ गया था कुछ ओरिजिनल, मतलब कुछ ओरिजिनल लिखा जाए इसके ऊपर। और मेरी फ्रेंड सेन जो कि पोइट्री में अच्छी है, उसने मुझे हेल्प करने के लिए ऑफ़र किया, मतलब उसने ऑफ़र उसने मुझे हेल्प करने के लिए कहा कि मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगी बिगिनिंग से लेके एंड तक। और इसकी वजह से मैं एकदम से खुशी से जंप्ड, मतलब कूदी, एकदम से एकदम से खुशी से मैं कूदी। मतलब जब उसने कहा कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी ऐसे में, तो वह एकदम से कूद उठी। Mister Keesing was trying to play a joke on me with this ridiculous subject, but I would make sure the joke was on him. जो मिस्टर क्यूजिंग थे वो मेरे ऊपर जोक मार रहे थे इस रिडिकुलस सब्जेक्ट से, इस रिडिकुलस, इस बचकाना मतलब मूर्खता भरे सब्जेक्ट से वो क्या कर रहे थे, मेरे ऊपर जोक मार रहे थे। लेकिन मैं पक्का, मेरे को पक्का यकीन था कि मैं इस जोक को उनके ऊपर ही मारूंगी, मतलब मैं ही उनका मजाक बनाऊंगी। I finished my poem and it was beautiful. It was about a mother duck and a father swan with three baby ducklings who were beaten to death by the father because they quacked too much. Luckily, Mr. Keesing took the joke the right away. फिर क्या हुआ, मैंने अपनी पोएम को ख़त्म किया और यह बहुत ब्यूटीफुल थी।
और यह क्या थी पोएम? एक मदर डक के बारे में और एक फादर स्वैन के बारे में, जिनके तीन बच्चे थे जो कि डकलिंग डक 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 करते रहते थे, मतलब हमेशा बहुत ज़्यादा क्वैक क्वैक करते रहते थे। और फिर क्या हुआ, उसके फ-, वो मार दिए गए उसके फादर के द्वारा, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बोलते थे। और लकीली मिस्टर कीजिंग ने इस बात को सही तरीके से लिख लिया, इस जोक को सही तरीके से लिया, मतलब गलत नहीं लिया। He read the poem to the class adding his own comments and to several other classes as well. Since then I have been allowed to talk and have not been assigned any extra homework. फिर क्या किया उसने, इस बात को सही लिया, मतलब गलत नज़रिए से नहीं लिया मिस्टर कीजिंग ने, उसके मैथमेटिक्स टीचर ने, और उसने उस पोएम को पूरी क्लास को पढ़कर सुनाया और अपने खुद के कमेंट्स भी इसके अंदर ऐड किए और बहुत सारी दूसरी क्लासेस के अंदर भी उसने इसको पढ़ के सुनाया। और तब से उसने, उन्होंने मेरे को बातें करने के लिए अलाउ किया और मेरे को उसके बाद कभी भी एक्स्ट्रा होमवर्क नहीं दिया। ऑन द कंट्रेरी, इसके बावजूद Mister Keesing's always making jokes these days, और इसके बावजूद मिस्टर कीजिंग इन दिनों बहुत सारे जोक्स, मतलब बहुत सारे चुटकुले भी सुना रहे हैं, उनके लिए अच्छी अच्छी, अ, फनी बातें भी बता रहे हैं क्लास के अंदर। यूअर्स एनी, आपकी Annie. Extracted from the diary of a young girl, यह किससे लिया गया है? यंग गर्ल की, अ, जो डायरी का नाम था diary, diary of a young girl, उससे एक्सट्रैक्ट किया गया, उससे निकाला गया है। विद स्लाइट एडेप्टेशंस, इसमें थोड़ा बहुत कुछ एडेप्टेशन मतलब फेर बदलाव किया गया है लेसन के अंदर। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी कीजिए। और आप इस वीडियो के अंदर क्या कमी है, जो कमी आपको लगी कृपया करके आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर रिव्यू दें। Thank you.